हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं केसरी रबडी इसके लिए हमें यह चार इंग्रीडेंट्स जाहिए अमूल का फुल फैर्ट मिल्क 1 लीटर आधी कटोरी शक्कर कुछ रफली चॉब नट्स इसमें आप अपने पसंद के कोई भी नट्स ले सकते हैं और कुछ केसर के स्ट्रेंट्स तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो रबडी बनाने के लिए हमने अपना यहां दूद्ध तेज आज पर यानि फुल फ्लेम पर उबलने के लिए रब दिया है अब हमारा यह दूद्ध बॉइल पर आ गया है हम इसमें अपनी शकर आड़ कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे और इसको हम वन फोर्थ तक रड्यूस होने तक पकाएंगे मीडियम तो लो फ्लेम जब हमाई शकर डिजॉल्व हो जाएगी तो हम इसमें अपने केसर के स्ट्राइंड डाल देंगे और इसको अच्छी से मिक्स कर देंगे ताकि पूरा फ्लेवर इसके अंदर इंदर इंफ और इस तरीके से दूद में ड्रॉप करते जाएंगे यह हमें हर तीन मिनट पे करना है जैसी जैसी मलाई आती जाए याद रखिएगा यह लच्छेदार रबडी बनाने की बहतरीन टेक्नीक है तो आप देख सकते हैं इसके उपर एक और बार मलाई आ गई हम इसे फिर से व आपकते हुए अल्मुस्ट बीस मिनट हो चुके हैं और हम वही प्रोसेस बार बार रिपीट कर रहे हैं और रहा मैं थोड़ा थोड़ा बीच में भी ऐसे चम्मच चलाते रहें और यह वाल्स के से भी इस तरीके से निकालते रहें ताशी को बीचीज चिप के और जले नही तो अब आप देख सकते हैं हमारा मिल्क वन फोर्ट तक रिड्यूस हो चुका है और इस तरीके के बबल्स आ रहे हैं यह कंसिस्टेंसी है आप देख सकते हैं हमाई लच्छे दार रबडी में लच्छे भी काफी अच्छे आ चुके हैं अब इस पॉइंट पे हम अपनी फ् हुज़े जलेभी अ कर देंगे आपके अब्रेश करते हैं अलें को टारे फोर्ट कारे इसे अध गiona कर देंगे और सց क्यानल को टुमा रची आप देख पपको चलेशूर रबडी काफी अच्छे तरीके साफ कर सकते हैं Zeus अगर आप देक सकते हैं तो इसको काफी तरीके सी लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें तब तक के लिए गुडबाई मिलते हैं हम नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ